तो कर्नाटक में कांग्रेस की बड़ी जीत के बाद हाईकमान की तरफ से गुजरात में नेतृत्व परिवर्तन की जाने की अटकलें लग रही है। चर्चा है कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे राजनीतिक तौर पर सर्वाधिक चुनौतीपूर्ण राज्य गुजरात में नए अध्यक्ष की नियुक्ति कर सकते हैं। किसके नामों की हो रही है चर्चा, देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह की वजह से कांग्रेस के सर्वाधिक चुनौतीपूर्ण राज्य गुजरात है। चर्चा है कि कांग्रेस पार्टी जल्द ही गुजरात में प्रदेश अध्यक्ष को लेकर अपना रुख साफ कर सकती है, ताकि 2024 की तैयारियों को गति दी जा सके। पार्टी ने मौजूदा प्रदेश अध्यक्ष जगदीश ठाकोर को हटाने और बनाए रखने को लेकर साफ तौर पर कुछ भी नहीं कहा है। गुजरात प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष के लिए तीन नेताओं के नाम चर्चा में है। एक है परेश धनानी, दूसरा नाम दीपक बाबरिया और तीसरा नाम लालजी देसाई की चर्चा है। इनमें हाल ही में कर्नाटक में विधायक दल के नेता के चुनाव के लिए पर्यवेक्षक बनाकर भेजे गए दीपक बाबरिया, गुजरात कांग्रेस के ओबीसी समाज के नेता लालजी देसाई का नाम शामिल है। अगर पाटीदार नेता के तौर पर देखा जाए तो रेस में परेश धनानी आगे है। नए चेहरों में शामिल दीपक बाबरिया को गांधी परिवार के काफी नजदीक माना जाता है। इतना ही नहीं, मध्य प्रदेश में जब कमलनाथ की सरकार बनी तो वहां के प्रभारी दीपक बाबरिया थे, तो वही लालजी देसाई कांग्रेस सेवा दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं। इतना ही नहीं, भारत जोड़ो यात्रा के वक्त लालजी देसाई प्रमुख भूमिका में रहे थे। अब देखना यह है कि पार्टी अगर नए अध्यक्ष की नियुक्ति करती है तो किस नेता को यह बड़ी जिम्मेदारी मिलती है। Bureau report, GSTV.